नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rajendra tiwari और आप देख रहे हैं jyotishmantraa। आज हम बात करने वाले हैं चंद्र ग्रहण की कि चंद्र ग्रहण कब लगेगा, चंद्र ग्रहण कब समाप्त होगा, उसका सूतक कब लगेगा और चंद्र ग्रहण भारत में दिखेगा या नहीं दिखेगा, उसका जो सूतक काल है या उसका जो इम्पोर्टेंस है वो कितना है, इस इन सभी बातों की चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो अगर आप भी सब कुछ जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ कि इस बार का जो चंद्र ग्रहण है वो किस प्रकार का चंद्र ग्रहण है। तो ये साल का दूसरा ग्रहण और साल का पहला चंद्र ग्रहण है। इससे पहले 20 अप्रैल को सूर्य ग्रहण लगा था और आज इन्हें 5 मई को चंद्र ग्रहण लगने वाला है। अब मैं आपको चंद्र ग्रहण का समय बता देता हूँ। चंद्र ग्रहण जो स्टार्ट होगा वो रात को आठ बजकर चवालीस मिनट से प्रारंभ होगा और रात्रि मध्य रात्रि के बाद यानी कि एक बजकर रात्रि एक बजकर एक मिनट पर ही समाप्त होगा। इतना लंबा चंद्र ग्रहण है, यानी रात्रि आठ बजकर चवालीस मिनट से स्टार्ट होगा और रात को एक बजकर एक मिनट तक चलेगा। अगर इस सूतक की बात की जाए तो सूतक ग्रहण स्टार्ट होने के 12 घंटे पहले से स्टार्ट हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि सुबह आठ बजकर चवालीस मिनट से जो सूतक है वो प्रारंभ हो जाएगा और आठ बजकर चवालीस मिनट रात्रि आठ बजकर चवालीस मिनट से ग्रहण स्टार्ट हो जाएगा और एक बजकर एक मिनट तक ग्रहण रहेगा, यानी कि एक बजकर एक मिनट पर ग्रहण समाप्त होगा। तो ये तो होगा ग्रहण का समय काल। अब ये जान लेते हैं कि भारत में इस चंद्र ग्रहण जो है वो दिखाई देगा या नहीं है। तो भारत में ये चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं देगा। भारत के किसी भी प्रांत में या किसी भी राज्य में सूर्य चंद्र ग्रहण नहीं दिखाई देगा। तो, तो इस तरह से देखा जाए तो भारत, भारत में कहीं पर भी ग्रहण को मान्य नहीं है, ग्रहण मान्य नहीं है, ना ही उसका सूतक मान्य है। यानी किसी प्रकार का कोई व्यवधान नहीं है, किसी प्रकार की कोई आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि भारत में ग्रहण जब दिखेगा ही नहीं तो उसका सूतक भी नहीं माना जाएगा। और हमारे जो पंचांग है उस पंचांग के अनुसार भी इस ग्रहण की कहीं पर भी कोई व्याख्या नहीं की गई है, ना ही किसी पंचांग में इसके बारे में कुछ दिया गया है। तो इसलिए ये ग्रहण असरदार नहीं है भारत के अंदर। तो चंद्रग्रहण दिखाई ही नहीं देगा तो उसका सूतक भी मान्य नहीं होगा और ना ही चंद्रग्रहण यहाँ पर मान्य होगा। मान्य होगा इसका मतलब ये है कि यहाँ पर चंद्रग्रहण का जो दुष्प्रभाव है या किसी प्रकार का भी बुरी बुरा प्रभाव है वो इस भारत देश पे नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि यहाँ चंद्रग्रहण दिखाई नहीं देगा। लेकिन आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।